एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति मुकेश अंबानी ने दुनिया के अरबपतियों के लिस्ट में एक नया मुकाम हासिल कर लिया है। बड़ी छलांग लगाते हुए मुकेश अंबानी ने 100 अरब डॉलर क्लब में एंट्री ली है। मुकेश अंबानी की नेटवर्थ में बढ़ोतरी की वजह रिलायंस इंडस्ट्रीज और दूसरी कंपनियों के शेयरों में बढ़ोतरी रही है। रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के शेयर नए रिकॉर्ड लेवल पर पहुँच गए थे। ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के अनुसार मुकेश अंबानी ने पिछले कारोबारी सत्र में 2.76 बिलियन डॉलर की कमाई की, जिससे उनकी नेटवर्थ बढ़कर 102 बिलियन डॉलर्स हो गई। दुनिया के अरबपतियों की लिस्ट में वो फ़िलहाल बारहवें स्थान पर हैं। गौर करने वाली बात है कि दुनिया में 100 बिलियन डॉलर नेटवर्थ रखने वाले सिर्फ़ 12 अरबपति ही मौजूद हैं। पिछले दो कारोबारी सत्रों के दौरान रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के शेयरों में 5.4 परसेंट की तेज़ी देखने को मिली थी, जिसके कारण मुकेश अंबानी की संपत्ति में उछाल आया है। कारोबारी सत्र के दौरान रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के शेयर लगभग 3 परसेंट बढ़कर 2724.95 रुपए पर पहुँचे थे। हालाँकि बाद में 2.58 परसेंट की बढ़त के साथ 2718.4 रुपए पर बंद हुए। पिछले एक महीने के दौरान रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के शेयर 12 फ़ीसदी चढ़ा है। शुक्रवार को शुरुआती कारोबार में रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के शेयर 0.98 परसेंट गिरकर 2693 रुपए पर कारोबार कर रहे थे। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का मार्केट कैप 18.4 लाख करोड़ रुपए है। आरआईएल से अलग हुई अंबानी की जियो फाइनेंशियल सर्विसेज़ कंपनी के शेयरों में भी बढ़ोतरी हुई है, जिसने मुकेश अंबानी की दौलत में इजाफा कराया है। एनबीएफसी गुरुवार को 4.6 परसेंट से अधिक की बढ़त के साथ 251.5 रुपए पर बंद हुआ, जिसका कुल बाज़ार पूंजीकरण बीएसई पर 1.6 लाख करोड़ रुपए के करीब था। बता दें कि ब्लूमबर्ग के बिलियनियर्स इंडेक्स में टेस्ला के सीईओ एलन मस्क 212 अरब डॉलर नेटवर्थ के साथ नंबर वन पर बने हुए हैं। हालाँकि 2024 की शुरुआत में उनकी संपत्ति में 17 अरब डॉलर की कमी आई है। इसके बाद अमेजॉन के जेफ बेजोस 180 अरब डॉलर और फ्रांसीसी बिज़नेस मैग्नेट बर्नार्ड अर्नॉल्ट 164 अरब डॉलर के साथ तीसरे नंबर पर हैं। भारतीय अरबपति गौतम अडानी 96.2 अरब डॉलर की कुल संपत्ति के साथ चौदहवें स्थान पर मौजूद हैं।